तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं साधी पाटी है बनने वाले रायते की सीक्रेट रेसिपी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कमेंट चाहिए करना बिल्कुल ना भूले चलिए देख लेते हैं कैसे बनी गई रायता तो यहां पर ब्रतन में दो पै पांच मिनट के लिए पानी आड़ करके से साइड में छोड़ दीजिए अब हम यहां पर लेंगे एक बरतन में यहां पर मैं दो पैकेट लसी का यूज कर रही हूं आप चाहे तो इससे कम या फिर इससे ज्यादा भी ले सकते हैं तो यहां पर मैंने दो पैकेट लसी नमक तो मैंने एक चमच काले नमक का यूज किया है और साथी में आड़ करेंगे आधी चमच यह सफेद नमक आज तोड़ा सा आपको धनिया का पाउडर आड़ करना है और टेश के अगॉर्डिंग इसमें एड़ करेंगे तीखी वाली लालमर्च एक चमच आपको इसमें करना है बोनेवे जीरे का पाउडर और साथी में हम इसके एड़ करेंगे यह है आदे चोटी चमच हींग आपको अच्छी वाली यूज़ करनी है और साथी में आपको सहरा फ्रेस दनिया यूज़ करना है बारी कटा हुआ तो यह देखिए हमारी बूनी अच्छे से पांच मि एड़ कर लिजिए सारी भूंदी अच्छे से इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए हमारी अच्छे से रायते मिक्स चुका है अब लगाएंगे आम इसमें तड़का तो यहां पर मैंने एक किल आ है चमचा इसमें और करेंगे ए एक कोकिंग औयल तो मैंने आपर रिफाइंड ऑपाल का यूज किया है इसे हलका सा गरम होने दिंगे तो यह जैसी गरम हो जायेगा इसमें आड़ करना है आधि चम्मच जीरा तो मैंने आधि चम्मच इसमें आड़ कर दिया जीरा एक सुखी लालमर्च तोड़के हींग एक पिंच चाल से पा इससे हमारे रायते हैं बहुत ही अच्छा कलर आएगा तो यह देखिए इसमें आड़ कर लिजी और इसको डखकन रग लगा के आपको दो से तीम मिनटे के लिए छोड़ देना है तो यह देखिए रायता हमारा बंद के बिल्कुल रडी है तो अगर आपको यह रेसिपी अच और नहीं वीडियो के साथ अपते के लिए बाई बाई